बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अस्मा और welcome करती हूं आपको आपके चैनल Cooking-with-asma में। कैसे हैं my YouTube family? उम्मीद करती हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और खुश होंगे अल्लाह के हुक्म से। आज हम बनाएंगे crispy and delicious tawa fry baingan। Tawa fry baingan को बनाने में ना ज़्यादा वक्त लगता है और ना ही ज़्यादा मेहनत लगती है। जैसे कि बहुत ही जल्द रमज़ान आने वाले हैं तो ये रेसिपी आप अफ्तार के लिए भी बना सकते हैं। इंशाल्लाह आपको खाकर बहुत ही मज़ा आएगा। अगर आपके घर में बैंगन नहीं पसंद किए जाते या फिर बच्चे नहीं खाते, अक्सर बच्चे सब्जियां नहीं खाते, तो इस तरह से बना कर दें, इंशाल्लाह बच्चे और बड़े आपसे मांग मांग कर खाएंगे। तो वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और Cooking-with-asma को सब्सक्राइब करें। बगैर टाइम ज़ाया किए बिस्मिल्लाह पढ़कर स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बोल में पानी ले लेना है और इसमें एक चम्मच नमक डालकर अच्छे से मिक्स करके इसे एक साइड पर रख देंगे। बैंगन की कटिंग करने से पहले ये काम आपने ज़रूर कर लेना है। हमने ले लिए हैं दो अदद गोल बैंगन। आप अगर लंबे ले रहे हैं तो आपने लंबाई में कटिंग करनी है। हमने गोल बैंगन लिए हैं इसीलिए हम राउंड में कटिंग करेंगे। डंडी वाली साइड हम उतार देंगे और बैंगन की हम कटिंग कर लेंगे। ना हमें ज़्यादा मोटे कटिंग करनी है और ना ही ज़्यादा पतली करनी है। जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं तो इसी तरह से आप भी कटिंग कर लें। एक बैंगन की हमने कटिंग कर ली है तो पहले इसे हम पानी में डाल देंगे, नहीं तो बैंगन काले हो जाएंगे और बैंगन कड़वे भी हो जाते हैं अगर बाहर इसी तरह से रहने दो तो। तो फ़ौरन से पानी में डिप कर देने हैं। और अब हम दूसरे बैंगन की भी इसी तरह से कटिंग कर लेंगे। अब हमारे तमाम बैंगनों की कटिंग हो गई है जिन्हें हमने पानी में डिप कर लिया है। अब हम इनके लिए मज़ेदार सा मसाला तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम बेसन ले लेंगे और बेसन हम डाल रहे हैं छः चम्मच। अब इसमें कुछ स्पाइसेस भी शामिल कर देंगे। हाफ टेबल स्पून सॉल्ट डाल देंगे, one tablespoon crush coriander डाल देंगे, one and half tablespoon red chilli powder डाल देंगे और हाफ टेबल स्पून हल्दी डाल देंगे। आधा चम्मच ताज़ा कुटा हुआ ज़ीरा डाल देंगे और आधा चम्मच लहसुन पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास ना हो तो आप ताज़ा लहसुन डाल दें। अब इन तमाम चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से मिक्स करना है कि बेसन में कोई भी गुठली मौजूद ना रहे। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। और नमक और मिर्च भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। कम डालना चाहें तो कम डाल दें और ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा डाल दें। और जो हमने इसमें लहसुन पाउडर का इस्तेमाल किया है, वैसे इस रेसिपी में लहसुन पाउडर का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आप इसमें ताज़े लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लिक्विड नहीं डालना, बल्कि हाथ से पीस कर या फिर चॉप करके ही आपने डालना है। हमें इस बेसन को ड्राई ही रखना है। जो हम मसाला बना रहे हैं ये ड्राई ही हो, हमें ड्राई का ही इस्तेमाल करना है, इसीलिए लिक्विड बिल्कुल भी ना डालें। अब हम इसमें कलर के लिए लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, इसका टेस्ट वगैरह नहीं होगा।
ना तेज़ होती हैं, सिर्फ ये कलर देंगी। मैं कलर के लिए डाल रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर दें। अब हमारा मसाला भी तैयार है और बैंगन भी हमारे कटे हुए हैं, तो अब हम इन्हें मसाला लगाना स्टार्ट करते हैं। एक बैंगन को पानी से निकालेंगे और मसाले में रखकर अच्छे से कोट कर देंगे। बाकी के तमाम बैंगन भी हम इसी तरह से मसाला लगा कर रखेंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट तक मसाला लगा कर रखने से बैंगन के अंदर तक मसाला अच्छे से चला जाएगा, जिसकी वजह से बैंगन और भी मज़ेदार बनेंगे। फ्राई के लिए बैंगन हमारे रेडी हैं, तो अब हम इन्हें फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। चूल्हे को जलाकर हमने इस पर तवा भी रख दिया है और बहुत ही अच्छे से गर्म भी कर दिया है। अब इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे तकरीबन 3 से 4 टेबल स्पून के जितना, और चूल्हे को बिल्कुल नीचे से हल्का कर देना है। लो फ्लेम पर हम इन्हें पकाएंगे ताकि बैंगन हमारे बहुत ही अच्छे से गल भी जाएं और क्रिस्पी भी तैयार हों। लो फ्लेम पर ही ये क्रिस्पी बनेंगे और जलेंगे भी नहीं। अब एक एक करके हम बैंगन रखते जाएंगे तवे के ऊपर। जितने एक बार में आ सकते हैं हमने इतने ही एक बार में रखने हैं। अब इन तमाम बैंगनों पर ऊपर से हम थोड़ा-थोड़ा तेल डाल देंगे। आप चाहें तो आप ब्रश से भी डाल सकते हैं, मैंने चम्मच से ही डाला था। आप अपनी चॉइस के हिसाब से ब्रश से भी कर सकते हैं। अब इन तमाम बैंगनों की हम साइड चेंज कर देंगे ताकि हमारे दोनों साइड से बहुत ही अच्छे और प्यारे से क्रिस्पी बने। हर चंद सेकंड के बाद हमने इन्हें पलट देना है ताकि हमारे जले भी नहीं और बहुत ही मज़ेदार से बैंगन भी तैयार हो जाएं और दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी भी हों। तो जितनी देर में हमारे बैंगन फ्राई होंगे तो इतनी देर में आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाया करें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आपके इस तरह करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं जो मेहनत कर रही हूँ वो ज़ाया नहीं हो रही, बल्कि आप सबको पसंद आ रही है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स भी कर दिया करें, जिसके लिए thank you so much. अब मैं एक बैंगन आपको चेक करके भी दिखा देती हूँ कि हमारे बैंगन कितने अच्छे से गल गए हैं। अब एक एक करके हम तमाम बैंगन उतार देंगे। अब बाकी के तमाम बैंगन भी हम इसी तरह से बना लेंगे। और ये हमारे मज़ेदार से क्रिस्पी से बैंगन तैयार हैं।
अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं यानी कि आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। यकीन माने बहुत ही मज़ेदार बने थे। आप मेरे कहने पर एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह आपको भी बहुत ही पसंद आएंगे। मेरी दुआ है कि आप सब जहाँ भी रहें हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपने वालिदैन का ख्याल रखें और मुझे भी दुआओं में याद रखें और मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहें। चलें इजाज़त दें, चलती हूँ, फिर मिलूँगी इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।